हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम आलोक कुमार है। बच्चे मुझे ए एल के सर के नाम से जानते हैं। आज मैं आपसे बात करने वाला हूं कि केमिस्ट्री में जो इनऑर्गेनिक पोर्शन है उसे कैसे मैनेज करें, कैसे इफेक्टिवली स्टडी करें फॉर JEE 2022। जैसा मैंने बोर्ड पर लिखा हुआ भी है, ध्यान से देखें, how to study inorganic chemistry for JEE 2022। और साथ में मैंने, अ, एक स्टेटमेंट लिखा हुआ है कि एक मिथ है, बहुत कॉमन मिथ है ये स्टूडेंट्स में। इनफैक्ट अगर मैं ये बात कर रहा हूं कि JEE 2022 के लिए हम बात कर रहे हैं तो ऑलरेडी बच्चे 11th class लगभग पार करने की स्थिति में होंगे। हालांकि कोविड की सिचुएशन है तो स्कूल एग्जाम्स भी अभी डिले चल रहे हैं, तो अभी जनवरी चल रहा है और 2-3 महीने बाद आपके 11th के एग्जाम निमट जाएंगे स्कूल्स में। उसके बाद you will come to 12th and you will have only one year, one complete year to prepare for JEE and you will have the target JEE 2022। तो मैंने यहाँ एक स्टेटमेंट लिखा हुआ है, एक मिथ है बहुत बच्चों के दिमाग में। अब चूंकि 11th आप पढ़ चुके हो तो 11th में कहीं ना कहीं आपने जब एस ब्लॉक पढ़ा होगा या हाइड्रोजन वाला चैप्टर पढ़ा होगा या बोरॉन कार्बन फैमिली है, पी ब्लॉक का पोर्शन 11th class में स्कूल की रिक्वायरमेंट के लिए तो बच्चे पढ़ते ही हैं। तो कई बार वो जब पढ़ते हैं तो उनको ऐसी फीलिंग आती है कि तो रटने की चीज है, ये तो रट के ही हो सकता है और ये तो एंड में कर लेंगे, जब रटना ही है तो एंड में कर लेंगे। नहीं, ये कंप्लीटली मिथ है और इस कारण से कई बार बच्चों को भारी नुकसान उठाना पड़ता है इन JEE एग्जाम, चाहे वो JEE Main हो चाहे वो JEEAdvance हो। तो फिर मैं क्या बोलता हूं, अच्छा, most dreaded portion of the inorganic में भी कौन? Block chemistry. Block chemistry मतलब S block, P block, D block and F block. मैंने लिखा भी है यहां पर कि block chemistry most dreaded portion of inorganic. Dreaded मतलब खूंखार, बच्चे जिससे डरते हैं, भागते हैं। और कई बार बच्चों की एक टेंडेंसी है, आम जनता, आम, आम, आम किसी इंसान की एक टेंडेंसी होती है कि जिन चीज़ों से आप डरते हो ना, आप भागते हो उनसे और सोचते हो कि इसे बाद में कर लेंगे हम, और उसको टालते हो आप बात के लिए, और अल्टीमेटली वो एक काइंड ऑफ एक वीक पॉइंट बन जाता है स्टूडेंट्स का या किसी व्यक्ति का, और फिर वो दुख देता है। और यही कारण है कि ये Block Chemistry बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए एक प्रॉब्लमेटिक बन जाता है just before the JEE exam. ये स्थिति आपके साथ ना आए तो this video is going to be very important for you all. मेरा क्या कहना है, ट्रुथ क्या है? What I strongly believe that unorganised approach makes it dreaded. इसे खूंखार बनाने में हाथ किसका है? Unorganised approach.
इसको अच्छे से पढ़ते नहीं है हम। कई बार हम, हमें अच्छा कंटेंट भी नहीं मिलता इसको पढ़ने के लिए, तो कई बार उस कारण से यह अनऑर्गेनाइज्ड अप्रोच की वजह से ये बड़ा मुश्किल हो जाता है कि इसे मैनेज करना। मैं आज इसी बारे में बात करने वाला हूं कि how to manage inorganic chemistry and specially this block chemistry S, P, D and F block. तो मैं आपको ये बता देता हूं कि Block Chemistry में अब जैसे इलेवेंथ क्लास में स्टूडेंट्स जैसे एस ब्लॉक पढ़ के आगे बढ़ गए होंगे, पी ब्लॉक में बोरॉन कार्बन फैमिली थोड़ा सा पढ़ के रट के या ncert पढ़ के वो आगे बढ़ गए होंगे। बट ऐसा नहीं है कि रिएक्शंस को रटना है। बहुत सारे रिएक्शंस का मैकेनिज्म क्लियर होता है, लॉजिक क्लियर होता है, और वो कई बार हम ट्वेल्थ में पढ़ते हैं। खासकर मैं एक बात यहाँ पर ये कह दूं आपको कि जो सीक्वेंस है Block Chemistry पढ़ने से पहले हमें क्या चीज़ मालूम होनी चाहिए। अच्छा, Inorganic Chemistry का सीक्वेंस तो वैसा होता है, देखो जैसे पहले पीरियोडिक टेबल पढ़ना है, then after you have to study chemical bonding. Chemical bonding एक बहुत बड़ा चैप्टर है, in fact it is a backbone of entire inorganic chemistry. Organic chemistry में भी उसका अच्छा खासा यूज आता है। तो जैसे सीक्वेंस आप इनऑर्गेनिक में पढ़ते हो, पीरियोडिक टेबल, पीरियोडिक टेबल के साथ ही आप बेसिक इनऑर्गेनिक नॉमेनक्लेचर पढ़ लेते हो, उसके बाद केमिकल बॉन्डिंग पढ़ते हो, उसके बाद इलेवेंथ में आप S block and P block hydrogen जैसे चैप्टर पढ़ लेते हो, फिर ट्वेल्थ में आते हो तो कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री पढ़ते हैं। हालांकि ट्वेल्थ में भी आए नहीं है, आएंगे आप। मैं ये बताना चाहता हूं कि कौन-कौन से चैप्टर्स का सीक्वेंस है that you can follow to control, to have the strong command over block chemistry, the dreaded portion or the difficult portion, so-called difficult portion of, uh, inorganic chemistry. अच्छा, क्यों बताने वाला हूं मैं ये? बहुत सारे स्टूडेंट्स हमारे यूट्यूब चैनल से पढ़ते हैं। Today I can say, today I can say that my physical and inorganic chemistry is completely available on Mohit Tyagi sir's YouTube channel. YouTube channel पर पूरी फिजिकल, पूरी inorganic chemistry including hydrogen chapter, including, including all the blocks, everything is available now. तो बहुत सारे स्टूडेंट्स, uh, फ्री में, of course this is a kind of facility to them, and, uh, हमें इस बात की खुशी है कि हमने बच्चों के लिए ये फैसिलिटी प्रोवाइड की है और बच्चे इसका फ़ायदा उठाते भी हैं। तो आप जब, uh, यूट्यूब चैनल से पढ़ते हैं, हालांकि वही वीडियो लेक्चर्स अब हमारे, uh, competishun डॉट कॉम, uh, ऐप है, वहाँ से भी आप पढ़ सकते हैं, competishun के ऐप से भी आप ये पढ़ सकते हैं। वहाँ आपको बल्कि फ़ायदा भी होता है कि थोड़ा डिस्ट्रैक्शन कम होता है because of the advertisement and other suggestions and all that, वो सब नहीं होते, तो वहाँ से भी आप पढ़ सकते हो। तो बच्चे जब पढ़ते हैं, सेल्फ स्टडी करते हैं यूट्यूब चैनल से, हमारे लेक्चर्स से, तो उनको सीक्वेंस तो पता होना चाहिए, और खासकर Block Chemistry में वो फंसते हैं।
बच्चे जो कोचिंग पढ़ते हैं, खूब हैवी फीस देते हैं, physical coaching, online coaching, anywhere, वो भी परेशान होते हैं इन चीज़ के बारे में। तो फिर यूट्यूब से पढ़ने वाले बच्चों के पास में ये गाइडलाइन होनी चाहिए कि Block Chemistry को कैसे कंट्रोल करें और कैसे अपने वश में करें और ये स्थिति फिर ना आए। तो उसके लिए मैं कुछ चैप्टर्स लिख रहा हूं कि Block Chemistry पढ़ने से पहले हमें क्या मालूम होना चाहिए। तो Block Chemistry से पहले, अच्छा Block Chemistry आएगी तो उससे पहले केमिकल बॉन्डिंग, पीरियोडिक टेबल तो पता होना ही चाहिए, बट कौन से चैप्टर जरूरी हैं? फिजिकल केमिस्ट्री के तीन चैप्टर आवश्यक हैं टू स्टडी Block Chemistry. तो to study Block Chemistry from our YouTube channel Mohit Tyagi. तो हमारे यूट्यूब चैनल से आपको क्या-क्या पढ़ना है? फिजिकल के जो चैप्टर्स हैं वो आपको आयनिक आना चाहिए, थर्मोडायनामिक्स एंड इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, ये दोनों चैप्टर्स 11th क्लास के पोर्शन से हैं, ncert में भी 11th में है, and this chapter is 12th class. अब चूंकि बच्चे जो JEE 2022 को टारगेट कर रहे हैं वो 11th क्लास में कुछ तो केमिस्ट्री पढ़ते ही हैं, तो उनको इतना तो आइडिया होता है कि भाई, अ, केमिकल रिएक्शंस मेनली हम चार तरीके से डिवाइड करते हैं। एक होता है redox reactions, and redox reactions are well explained on the basis of electrochemistry. इस चैप्टर को पढ़े बगैर आप एक बहुत बड़ा पोर्शन रिएक्शंस का, रेडॉक्स रिएक्शंस आप समझ नहीं सकते। इसी में इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज आती है जिससे आप बहुत तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व या रिएक्शंस को प्रेडिक्ट कर सकते हो। तो electrochemistry, thermodynamics is said to be the mother of entire chemistry. पूरी केमिस्ट्री की जो मां है वो थर्मोडायनेमिक्स ही है। थर्मोडायनेमिक्स का फर्स्ट लॉ, सेकंड लॉ ही सब कुछ गवर्न करता है, तो ये पढ़ना जरूरी है। और आयनिक इक्विलिब्रियम, अब आयनिक इक्विलिब्रियम कई बार बच्चों को मुश्किल लगता है। नहीं, हम कब कह रहे हैं कि आपको बहुत बड़े-बड़े न्यूमेरिकल्स आने चाहिए Block Chemistry समझने के लिए, पढ़ने के लिए, Inorganic Chemistry में अच्छी कमांड होने के लिए नहीं है जरूरत आपको आयनिक इक्विलिब्रियम के बहुत डीपर क्वेश्चंस की, बड़े-बड़े सवालों की, हैवियर क्वेश्चंस की। बेसिक कॉन्सेप्ट तो पता हूं। बेसिक कॉन्सेप्ट का मतलब यह है कि एसिड सॉल्यूशंस क्या हैं, बेसिक सॉल्यूशंस क्या हैं, किस तरीके से कौन एसिड्स हैं, कौन स्ट्रॉन्ग एसिड्स हैं, कौन वीक एसिड्स हैं, इतना आइडिया होना ही चाहिए। और थर्मोडायनेमिक्स का आइडिया जरूर होना चाहिए बच्चों को, खासकर सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स का, which helps you predict the chemical reaction, कि कौन सी केमिकल रिएक्शंस किस तरीके से हो सकती है। और electrochemistry is needed which is for, uh, redox chemical reactions. तो फिजिकल केमिस्ट्री के ये चैप्टर्स चाहिए होंगे, ये होगा फिजिकल के।
इनऑर्गेनिक के लिए इनऑर्गेनिक चैप्टर्स कौन से चाहिए? इनऑर्गेनिक चैप्टर्स आपको of course periodic table, chemical bonding, of course आप जब Block Chemistry पढ़ोगे तो ये इन्हें पार करके तो पहुंचोगे ही, केमिकल बॉन्डिंग, और साथ ही साथ चाहिए जीआईसी, जनरल Inorganic Chemistry। ये कोई डेजिग्नेटेड चैप्टर नहीं है, ना ncert में है और ना ही कोई कोचिंग मॉड्यूल्स में अलग से हम, अ, बताते हैं, बट ये मैंने क्या किया है कि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रिएक्शंस और उनके मैकेनिज्म को, जैसे hydrolysis reactions, heating effects and many other very very important general reactions को निकाल करके अलग एक चैप्टर मैंने बनाया हुआ है। This is not the common chapter in any coaching और समथिंग लाइक that. ये यूँ समझ लो कि ये मेरा एक्स्ट्रा एफर्ट्स हैं to make inorganic interesting and organised. तो इनऑर्गेनिक में Block Chemistry को ऑर्गेनाइज करने के लिए ये मेरी तरफ से एक एफर्ट्स है, जीआईसी, जनरल Inorganic Chemistry। साथ ही साथ जनरल इनऑर्गेनिक के साथ क्वालिटेटिव एनालिसिस, क्वालिटेटिव, अच्छा क्वालिटेटिव में एनायन आपको चाहिए, उसके बाद क्या ले सकते हो आप, उसके बाद आप ले सकते हो पूरा पी ब्लॉक। फिर चाहिए आपको क्वालिटेटिव कैटायन, उसके बाद आप ले सकते हो S and, uh, D block, S and D and F block. ये केमिस्ट्री आप ले सकते हो। तो बच्चों इस तरीके से आपकी Block Chemistry यहां से कंप्लीट होती है। तो मैंने एक सीक्वेंस बताया है कि जब भी आप हमारे यूट्यूब चैनल से पढ़ें या हमारे ऐप competishun से पढ़ें तो Inorganic Chemistry में ये फिजिकल के चैप्टर्स आपके तैयार होने चाहिए, तब आपको Block Chemistry लेना होगा। केमिकल बॉन्डिंग तो पहले ही पढ़ चुके होंगे आप इलेवेंथ क्लास में, पीरियोडिक टेबल भी पढ़ चुके होंगे, इनऑर्गेनिक नॉमेनक्लेचर पढ़ चुके होंगे, मेटलर्जी का डायरेक्ट कोई रोल नहीं है, वो आप इंडिपेंडेंटली पढ़ सकते हो। कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री का भी कोई डायरेक्ट रोल नहीं है, वो इंडिपेंडेंटली पढ़ सकते हो। मैं अभी बात कर रहा हूं इस Block Chemistry की। इस Block Chemistry को कंट्रोल करने के लिए मेरी बात ध्यान से सुने, आपको फिजिकल के ये तीन चैप्टर और इनऑर्गेनिक के पीरियोडिक टेबल, केमिकल बॉन्डिंग ये तो पता होनी चाहिए। जीआईसी जरूर पढ़ें, जनरल Inorganic Chemistry, यूट्यूब पर फ्री में लेक्चर्स अवेलेबल हैं। और साथ ही साथ क्वालिटेटिव एनालिसिस, एनायन पहले पढ़ें, किस क्या पढ़ने के लिए, पी ब्लॉक पढ़ने के लिए। पी ब्लॉक मतलब boron family, carbon family, nitrogen family, oxygen family, halogen and noble gases.
ग्रुप नंबर 13 से लेकर के 18 तक पढ़ना है तो आपको पहले क्वालिटेटिव एनायंस पढ़ना चाहिए, उसके बाद क्वालिटेटिव कैटायंस चाहिए होंगे for studying the metal cations और मेटल्स इन द ब्लॉक्स। कौन से? S N D and F block. आपको पता है एस ब्लॉक, पी ब्लॉक और D block, all the elements are metals. तो स्टूडेंट्स अगर इस सीक्वेंस में हमारे लेक्चर से, यूट्यूब चैनल से, हमारे mohit tyagi यूट्यूब चैनल से अगर पढ़ेंगे, मुझे नहीं लगता कि आपको कोई लॉजिक की प्रॉब्लम होगी और रिएक्शन प्रेडिक्शन में कोई प्रॉब्लम आएगी। आप बड़ी आसानी से अगर दो सब्सटेंस रिएक्ट कर रहे हैं तो 90% you will be able to product what could be the products of the chemical reaction. और वो जो डर है, वो जो फियर है, वो जो एक, एक अजीब सी हड़बड़ाहट बच्चों में रहती है Block Chemistry को लेकर के, that problem will not arise. But एक फैक्ट बता दूं मैं आपको, कई बार हम कितना भी बता लें, कितना भी समझा लें, 100 में से 10-20 बच्चे हमारी बात समझते हैं और इंस्ट्रक्शंस फॉलो करते हैं और इस बात का पूरा फायदा उठाते हैं, हमारे एक्सपीरियंस का फायदा उठाते हैं और वो, अ, बाजी मार के ले भी जाते हैं। बट ज़्यादातर बच्चे फिर इंस्ट्रक्शन फॉलो नहीं करते, अपने मन की चलाते हैं, अपने मन से पढ़ते हैं, अपने तरीके से पढ़ते हैं। तो कई बार एंड में ये Block Chemistry एक भूत की तरह, एक ड्रैगन की तरह उनके सामने नजर आता है। एंड में कई बार बच्चों को छोड़ के ही जाना पड़ता है और कोई चीज छोड़ के जाते हो, खासकर JEE Main में there is a equal distribution of the every chapter in JEE Main. तो अगर कुछ छोड़ के जा रहे हो तो आप मान के चलो कि आप कुछ मार्क्स को सेक्रीफाइस कर रहे हो। So this kind of situation should not arise. उसके लिए अभी से इस बात को ध्यान दें और इन चीजों को इनकॉर्पोरेट करें। तो ये तो था, अ, मेरा आज की जो टॉक थी Block Chemistry, उसको मैनेज करने का तरीका। इन एडिशन टू दिस, अगर कोई स्टूडेंट्स चाहते हैं कि वो पेड बैचेस में एडमिशन लें, so that they will get the DPP, they will get the sheet, they will get the video solutions, you know it about. Then we are going to launch two batches, Praveen Star, this is for 12th pass students. हालांकि इसमें 12th वाले स्टूडेंट्स भी कई बार एडमिशन लेते हैं। इनकी डिटेल्स ऑलरेडी, अ, एक mohit tyagi सर ने एक वीडियो बनाया हुआ है, उनमें दी हुई है, and that is starting on twentieth of January 2021 and target JEE 2022. Another Prakhar integrated first batch is also starting. This is also target JEE 2022 starting on 20th Jan 2021. For more, uh, inquiry or anything or information, you can contact these support numbers. यहाँ से आप अपनी इंफॉर्मेशन फाइंड आउट कर सकते हैं। Otherwise YouTube channel is always available. Make use of it, make use the experience of the teachers. All the best in advance. Thank you.